नमस्कार दोस्तों, आज मैं बताऊंगा आपको कि अगर आप SBI का ATM कार्ड ब्लॉक या पर्मनेटली बंद करना चाहते हैं तो उसके लिए application form किस तरीके से आपको भरना है और वो application form मैं आपको live demo के साथ बताऊंगा देखिए, आप जब भी ATM कार्ड ब्लॉक करने चाहिए तो आपके पास आधर कार्ड की copy अगर आपके पुराने ATM की अगर नमबर लिखा हो तो भी चल जाएगा, अगर ATM का नमबर या कुछ नहीं है तो भी आप ये process करवा सकते हैं application form description box में से आप देख लिएगा, आप live demo देखते हैं नमस्कार दोस्तों, अगर आपको अपना ATM बंद करवाना है तो सबसे पहले आपको SBA ब्रांच में जाना होगा, वहाँ से आपको SBA का application form लाना होगा, उसको भरके या flip करके आपको वापिस ब्रांच में जाके जमा करवाना होगा, इससे आपका ATM बंद हो जाएगा तो आएए गाईस, ये form कैसे बरते हैं मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले आपने यहाँ पर देखा होगा, कि यहाँ पर दीनाग, डेट दिखाए दे रही है तो यहाँ पर जिस दिन आप form को bank ब्रांच में जमा करने जाओ, उस दिन के आपको यहाँ पर date लिखनी है तो मैं आज की date लगा देता हूँ, उसके बाद name, आपका जो भी नाम है वो आपको यहाँ पर add करना है तो मैं यहाँ पर मैं अपना नाम लिख देता हूँ, उसके बाद आपके account number, जो भी आपके account number है, वो आपको यहाँ पर add कर देना है उसके बाद आपको अपने pen number भी यहाँ पर add कर देना है, pen number भी उसके बाद आपका address जो भी जहां पर भी आप रहते हैं वहां का आपको address लिखना है यहां पर उसके बाद आपके contact number जो भी आपके account से जुड़ हुए number है वो भी आपको यहां पर add करना है उसके बाद आपके आदा नमबर जो भी आपके आदा नमबर है वो भी आपको यहाँ पर add करना है उसके बाद आपको अगर आप अपना ATM बंद करवाना है तो यहाँ पर आपको ATM के नमबर लिखने होंगे जो आपने पहले ATM यह ATM के मैं आपन नंबर लग दिता हूँ यह मैंने ATM के नंबर लग दिये इसके बाद यहाँ पर आपके साथ सर करने हैं आपको signature, signature करने के बाद आपको इसमें अपना pen card number और आदार card यह दोनों की photo copy इस form के पीछे लगेगी और यह complete होने के बाद इसको आप brand में जाके submit करवाएं तो thank you guys, thank you so much तो friends मुझे उमीद है आपको मेरा वीडियो पसंद आया और प्लीज मेरा वीडियो आप अपने whatsapp ग्रूप पे share करें और मेरा चैनल subscribe करवा के रखें banking related informations के तो thank you friends